अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आपकी मेज़बान तैयबा सकलैन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम barra admi। जैसा कि आपको पता है कि हमने ये प्रोग्राम का सिलसिला शुरू किया है ताकि आपको बताया जा सके कि barra admi कैसे बना जा सकता है और barra admi बनने के लिए आपने क्या-क्या करना है। गुज़िश्ता प्रोग्राम में डॉक्टर साहब ने हमें बहुत अच्छे पॉइंट्स बताए कि किस तरीके से ख्वाब से लेकर मंजिल तक का सफ़र आपने तय करना है और बहुत ही अच्छे पॉइंट्स उन्होंने बताए थे जो कि आपकी और मेरी लाइफ में हमें बहुत हेल्प आउट करेंगे। लेकिन माह Ramazan का महीना शुरू हुआ हुआ है तो हमने सोचा कि क्यों ना डॉक्टर साहब की मौजूदगी का फ़ायदा उठाया जाए और माह Ramazan में जो हमारी रूटीन चेंज होती है, खाने की रूटीन चेंज होती है, सोने की रूटीन चेंज होती है, हम रोज़े रखते हैं, सहरी करते हैं, अफ्तारी करते हैं, एक्सरसाइज भी डिस्टर्ब होती है, तो इन सब चीज़ों को देखते हुए हमने सोचा कि डॉक्टर साहब की मौजूदगी का फ़ायदा उठाएंगे और डॉक्टर साहब से पूछेंगे कि किस तरीके से हम माह Ramazan में अपना लाइफस्टाइल मज़ीद बेहतर कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप?
बहुत बहुत शुक्रिया तैयबा। तो पहले तो आपको मुबारक हो Ramazan शरीफ का महीना और तमाम हमारे देखने वालों को भी। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि Ramazan शरीफ में हमारी जो रूटीन है वो थोड़ी सी मुख्तलिफ़ हो जाती है। मैं असल में थोड़ा सा हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव बताना चाहूँगा Ramazan शरीफ का कि मुसलमानों के लिए तो ये एक मुक़द्दस महीना है ही, लेकिन इस्लाम के आने से पहले भी Ramazan का महीना हमेशा एक मुक़द्दस महीना ही समझा जाता था।
अच्छा,
और इस महीने में अरब के रवाज में, क्योंकि वहाँ कबायली निज़ाम था और लोग एक दूसरे से लड़ते थे, झगड़ते थे, लेकिन एक तय था सोशल नॉर्म कि Ramazan के महीने में लड़ाइयाँ नहीं होंगी, Ramazan के महीने में कत्ल गारत नहीं होगी, और इसको हमेशा से एक मुक़द्दस महीना ही समझा जाता रहा।
ओके ओके,
और फिर कुरान की एक आयत है जिसमें ये कहा गया कि Ramazan वो बाबरकत महीना है जिसमें हमने कुरान को उतारा।
ठीक है,
तो इंसानी हिस्ट्री के अंदर जो एक लैंडमार्क तब्दीली हुई है वो दीन इस्लाम का आना है, जिसकी वजह से पूरी इंसानियत को एक रुख मिला है मस्बत अंदाज के अंदर।
मिल गया। हम्म,
और नबियों का वो सिलसिला जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ था और उसके बाद वो मुख्तलिफ़ अदवार तय करता हुआ मुख्तलिफ़ तहज़ीबों को पर असर डालता हुआ वो इस्लाम आखिर में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी होने पर ख़त्म हुआ और इंसानियत के लिए एक नुस्ख़ा कीमिया मिला।
सल्लल्लाहु जी।
तो Ramazan शरीफ की तो सबसे बड़ी बरकत और सबसे बड़ी अहमियत यह है कि इस महीने में ये टर्निंग पॉइंट हुआ है पूरी कायनात का, कि जिसमें कुरान पाक उतरा है और जिसके ज़रिए से वो नुस्ख़ा कीमिया इंसानों को पहुंचा है।
बिल्कुल। कुरान पाक।
तो मुझे पूरा यकीन है कि इसके जो स्पिरिचुअल आस्पेक्ट्स हैं और रूहानियत पर इसके क्या असरात होते हैं उसके बारे में आपके चैनल में और जो और बाकी मीडियाज़ हैं, मीडिया है, उसमें बहुत सारी बातें होंगी। और उस बात को करने के लिए जो अहल हैं वो हमारे उलमाए कराम हैं और हमारे वो दानिश्वर हैं जिन्होंने मज़हब के ऊपर इल्म भी हासिल किया, रिसर्च भी हासिल की, उसमें बहुत सारी तहकीक की और मुहक्किक हैं, मुफस्सिर हैं, मुहद्दिस हैं, तो वो तमाम चीज़ें बयान करेंगे।
जी।
मैं ये समझता हूँ कि मेरा ये मनसब नहीं है कि मैं उसके रूहानी आस्पेक्ट को कवर करूँ, और वो बहुत ज़्यादा हैं और उनको इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो हमारे उलमा जो हैं वो उसको कवर करेंगे कि रूहानियत में क्या तब्दीली होती है।
बताते भी हैं।
साथ बताते जी।
हम्म।
दूसरी लेकिन जो मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि बात सिर्फ इतनी नहीं है कि इस मुक़द्दस महीने के अंदर सिर्फ इसका एक रूहानी आस्पेक्ट है, इसके अलावा Ramazan शरीफ के अंदर और जो अहकामात Ramazan से मुतल्लिक हैं, बहैसियत एक एक तालिब इल्म की हैसियत से और एक मेडिकल डॉक्टर होने की हैसियत से मैं समझता हूँ कि इसके बहुत ज़्यादा पर्सनल हेल्थ रिलेटेड और सोशल रिलेटेड और एथिक्स रिलेटेड लेसन्स हैं जो कि Ramazan शरीफ के ज़रिए से हम तक पहुँचते हैं।
हम्म। ठीक है।
और हम अपने इस प्रोग्राम के अंदर कोशिश करेंगे कि एक एक करके उनको डिस्कस करें।
जी बिल्कुल।
पहली बात तो है कि इसमें खाने पीने की पाबंदी हो जाती है और आप उस तरीके से नहीं खा सकते जो कि आप कुरान पाक की एक आयत है कि अल्लाह ताला ने जो हलाल चीज़ पैदा की है आपको उसके खाने की इजाज़त है, लेकिन Ramazan शरीफ के अंदर जो हलाल है उसकी भी इजाज़त नहीं है और आपको वो भी रोक दिया जाता है।
हम्म। हम्म। नहीं है। हम्म।
तो उसके जो मेडिकल आस्पेक्ट्स हैं वो थोड़े से हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखें, पहली बात यह है कि ये समझना बहुत ज़रूरी है कि इंसानी जिस्म एक मशीन की तरह है।
बिल्कुल।
फ़र्ज़ करें एक मोटरसाइकिल है, अच्छा, अब उस मोटरसाइकिल का काम है चलना, उसकी एक मशीनरी है, उसके अंदर एक फ्यूल डलता है, वो एक स्पेसिफिक फ्यूल है जो उसके अंदर डलता है।
हम्म। हम्म।
फ़र्ज़ करें पेट्रोल जो है वो नाइन्टी थ्री तिरानवे रुपये का लीटर आता है, तो आप कहें कि मेरा जो मोटरसाइकिल है ये बड़ा मुकद्दस मोटरसाइकिल है, ये मेरे वालिद साहब ने मुझे गिफ्ट में दिया था, तो इसके अंदर तो मैं कोई और कीमती चीज़ डालूंगा, तो हमारे घर में ना एक देसी गाय का घी है, तो वो भी तो ऑयल ही होता है ना, तो मैं उसमें वो डालूंगा, और ये तो तिरानवे रुपये का आ जाता है, वो तो कई सौ रुपये का होता है, लेकिन मैं वो डालूंगा क्योंकि मुझे ये मोटरसाइकिल बहुत अजीज़ है।
अच्छा। हाँ हाँ। हम्म।
तो अब आप देखिए ना, आप भी मुस्कुरा रही हैं, हमारे देखने वाले भी मुस्कुरा रहे होंगे कि ये तो एक मजाक वाली बात है।
अजीज़ है। हम्म।
जो जि, जिस काम के लिए वो मशीन बनी है उसमें उसी तरह का फ्यूल डलेगा।
इसी तरीके से इंसानी जिस्म की साख्त इस तरीके से बनी है कि उसमें एक पर्टिकुलर फ्यूल डलेगा।
ठीक है।
अगर हम उस पर्टिकुलर फ्यूल को नहीं डालेंगे तो बॉडी उसको बहुत बुरी तरह रिएक्ट करेगी।
ओके।
अगर हम मोटरसाइकिल के अंदर मिट्टी का तेल डाल देंगे या देसी घी डाल देंगे तो वो तो इतनी कमज़ोर मशीन है कि वो तो फ़ौरन रिएक्ट करेगी, फक फक करके बंद हो जाएगी।
हम्म। बंद हो जाएगी।
अलबत्ता इंसान के अंदर इस कदर ज़्यादा चेक्स है और इतने ज़्यादा उसके अंदर क्या कहना चाहिए वर्सेटैलिटी है और कैपेसिटी है कि फ़ौरन तो कुछ नहीं होगा, लेकिन अंदर का निज़ाम आहिस्ता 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 ख़राब होना शुरू हो जाएगा।
खराब होता जाएगा।
तो मैं ये बात जो उसके बैकग्राउंड में अर्ज़ करना चाहता हूँ, जो चीज़ हम अपने मुंह में लेके जाते हैं ना, तो हमारी बॉडी की अपनी एक इंटेलिजेंस है, एक बॉडी की अपनी एक ज़हानत है।
ओके।
वो उसको देख के पूछती है, जैसे अब आपके दफ्तर के अंदर कोई शख्स आएगा तो आपका एक गार्ड है वहाँ खड़ा हुआ, तो साथ वो पूछते हैं भाई आप कौन हो?
हम्म।
मैं भी जब आया था तो उन्होंने मुझसे पूछा कि आप कौन हैं, तो मैंने अपना तारुफ कराया तो उन्होंने कहा आइए आइए हम आपका इंतज़ार कर रहे थे।
बिल्कुल।
दरवाज़ा खोला, मैं अंदर आ गया। इसी तरीके से जब खुराक हम अंदर लेके जाते हैं तो हमारी बॉडी बॉडी के चौकीदार जो है ना, समझने के लिए वो पूछते हैं कि भाई साहब आप हैं कौन, आप हैं कौन?
हम्म, क्या खाने जा रहे हैं?
उस खुराक से पूछते हैं कि आप क्या चीज़ है। अगर तो वो खुराक है तो वो कहते हैं आइए बिस्मिल्लाह, वेलकम.
हम्म।
और वो जो खुराक है वो है कार्बोहाइड्रेट यानी नशास्ता, जिसका आटा बन सकता है, जैसे चावल का आटा बन सकता है, जैसे रोटी का आटा बन सकता है, जिसका आटा बन सकता है, कार्बोहाइड्रेट, जिसने बॉडी में जाके ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाना है।
हम्म। ओके।
दूसरा है प्रोटीन। प्रोटीन के अंदर अमाइनो एसिड्स होते हैं, जैसे गोश्त है, जैसे अंडे के अंदर होती है, जैसे दूध के अंदर होती है, दालों के अंदर होती है, कुछ सब्जियों के अंदर भी होती है। यह है प्रोटीन। अच्छा, तीसरी जो चीज़ है वो है फैट, क्योंकि हमारे जिस्म का बहुत सा हिस्सा चर्बी से, ख़ास तौर पे हमारे जितने खुलिये हैं, सेल्स हैं, उनकी जो दीवार है उसके अंदर चर्बी यानी फैट, फास्फोलिपिड ख़ास तौर पर बहुत अहम रोल अदा करती है।
अच्छा।
ये तीन चीज़ें हो गई, कार्बोहाइड्रेट नशास्तेदार ग़िज़ा, प्रोटीन यानी लहमिया लहमियात जिन्हें गोश्त से मुतल्लिक, प्रोटीन से मुतल्लिक, ज़रूरी नहीं कि गोश्त, क्योंकि वो दालों में भी बहुत ज़्यादा होती है, दूध में भी होती है, अंडे में भी होती है, जी हाँ, कुछ सब्जियों में भी होती है।
अंडों में, हम्म।
और तीसरी जो थी वो मैंने आपको बताया चर्बी, फैट। अच्छा, इसके अलावा जो चौथी चीज़ है बहुत अहम, वो खुराक तो नहीं उसको कह सकते, मगर उसके बगैर बाकी सारा निज़ाम चल नहीं सकता, वो पानी है, वाटर। हमारी रोज़ाना की रिक्वायरमेंट है पानी।
हम्म।
इसके अलावा कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको हम कहते हैं ट्रेस एलिमेंट्स, जो कि मिकदार में थोड़े होते हैं, मसलन जिंक, मसलन कॉपर, मसलन मैंगनीज़।
अच्छा।
ये वो तमाम चीज़ें हैं जो मिकदार में बहुत थोड़ी होती हैं, मगर ये चाहिए हमें।
हम्म हम्म। अच्छा।
अगर ये चीज़ें मौजूद नहीं होंगी तो हमारे जिस्म का मुदाफ़ती निज़ाम नहीं ठीक होगा, हम बीमारी के ख़िलाफ़ लड़ाई नहीं कर सकते और हमारी खुराक जो हम लेके जा रहे हैं उसको हम प्रॉपर इस्तेमाल नहीं कर सकते।
हम्म।
ये पांच बातें। और छठे होते हैं विटामिन। तो विटामिन भी खुराक नहीं होते, लेकिन विटामिन की गैर मौजूदगी के अंदर खुराक इस्तेमाल ही नहीं की जा सकती।
ठीक है। ओके।
और हमारे जो जिस्म का स्ट्रक्चर बनना है, देखिए हर तकरीबन हर नब्बे दिन के बाद हम नए हो जाते हैं।
हम्म। हम्म
अब देखने में तो मतलब Javed Iqbal यही है जो आप तीन महीने बाद भी देखेंगी तो वैसा, लेकिन मो इसके अक्सर सेल जो हैं वो तब्दील होकर नए बन चुके होंगे। और ये सारा जो तब्दीली का अमल है, इस सारे को मेटाबॉलिज्म कहते हैं और इस सारे में विटामिन बहुत ज़रूरी होते हैं।
हम्म।
वो आपने नाम सुना होगा, vitamin A, vitamin E, vitamin B और बी की बहुत सारी किस्में, B one, B twelve, B six वगैरह वगैरह वगैरह।
ठीक।
अब ये तमाम चीज़ें हैं खुराक।
हम्म।
जो इसके अलावा होगा तो बॉडी कहती है भाई ये तो कोई फॉरेनर है, ये तो कोई दुश्मन है।
अच्छा। अच्छा।
और आप हैरान होंगे कि मोस्ट ऑफ जंक फूड, अक्सरियत वो चीज़ जो फैक्ट्रियों में मिलके बन, में बनी है, वो तमाम चीज़ें जो सिंथेटिक हैं, जो ज़मीन से नहीं उगी या किसी जानवर के जिस्म से नहीं ली गई, उन सब को हमारी बॉडी अक्सर अपना नहीं समझती, अपना नहीं समझती और उसको समझती है कि ये खुराक नहीं है।
हम्म। हम्म अच्छा। हम्म हम्म। रिजेक्ट कर देती है। ओके।
अच्छा, जैसे अब मुझे मतलब मेरे हम किसी किसी एक चीज़ को टारगेट नहीं कर सकते, इसलिए मैं किसी ब्रांड का नाम नहीं लेता। फॉर एग्जाम्पल, जितनी भी जंक फूड्स हैं, जितनी भी फजी ड्रिंक्स हैं, जितनी भी यानी प्रिजर्व्ड फूड है, ये सारी की सारी जब हमारे अंदर जाती हैं तो बॉडी समझती है कि भाई ये खुराक नहीं है।
हम्म हम्म
अगर तो वो खुराक होती तो हमारे यहाँ एक हमारी पूरे जिस्म में एक निज़ाम है एंजाइम्स का, वो उसको बिस्मिल्लाह करके एक्सेप्ट करता है और उसका एक सिस्टम मौजूद है जो उसको संभालना शुरू हो जाता है।
ठीक है।
और वो सिस्टम शुरू हो जाता है मुंह से।
हम्म।
जो ही हमने लुकमे को मुंह में रखा, हमारे दांत, हमारी ज़बान उसको क्रश करना शुरू कर देती है और उसको अच्छी तरह मिक्स कर देती है।
हम्म।
फिर हमारे थूक के अंदर, सलाइवा के अंदर एंजाइम्स हैं जो उसको हजम करना शुरू कर देते हैं। फिर वो थोड़ी सी बेहतर फॉर्म के अंदर खुराक की नाली से मैदे में जाता है। मैदा इंतजार कर रहा होता है, कहता है आइए आइए आइए, और आके उसको इस्तकबाल करता है और वो भी उसको जैसे बाकायदा आटा गूंदना होता है वैसे उसको गूंदना शुरू कर देता है।
अच्छा। ये तो नहीं पता था।
और उसके बाद पेप्सिन एक एंजाइम होता है वो उसमें, और मैदे के अंदर इतना शदीद तेज़ाब होता है, उसकी पीएच इतनी लो होती है कि अगर उसका एक कतरा हमारे यहाँ जिल्द पे हो जाए तो वो जला देगा उसको, लेकिन अल्लाह ताला ने वो तेज़ाब रखा हुआ है, वो उसको हजम, तो प्रोटीन वगैरह उसमें, उसके बाद इस तरह वो अंतड़ियों में जाता है, फिर आगे जाता है, तो वो, वो ये निज़ाम, ये तो वो है जो खुराक थी, जो मैंने आपको पांच छह चीज़ें, जो खुराक के अलावा चीज़ होती है उसको बॉडी के पास दो चॉइस है।
ओह। हम्म। हम्म
एक चॉइस तो ये है कि करीब तरीन सुराख में से उसको बाहर निकाल दे, यानी सबसे आसान तो मुंह है।
हम्म।
लिहाजा जब भी आपने देखा होगा कभी आपने कोई ऐसी चीज़ खाई जो बहुत इरिटेंट हो तो एकदम कह करके आदमी उसको बाहर निकाल दे
हम्म, और एकदम नहीं भी आती तो थोड़े टाइम बाद।
और आपके पेट में एक गड़बड़ होती रहती है।
हम्म हम्म।
और दूसरा जो है वो पखाने के रास्ते से, इसलिए कई दफ़ा ऐसा होगा कि आपने कुछ ऐसी, किसी ने कुछ ऐसी गड़बड़ चीज़ खाई तो उसको बार बार वॉशरूम जाना पड़ेगा, और वो भी अल्लाह ताला की तरफ से एक नेमत है कि बॉडी उससे जान छुड़ा देती है।
हम्म। हम्म।
अब जो मैं तीसरी बात बता रहा हूँ ना तो ये बात बड़ी ख़तरनाक है।
हम्म।
अगर बॉडी बेचारी ऐसा नहीं कर सकती, उसको बाहर नहीं निकाल सकती, तो बॉडी जैसे यहाँ कोई गंद पड़ा हो, हम उसको कुछ नहीं बाहर नहीं निकाल सकते, तो हम करेंगे शॉपर में डाल के डस्टबिन में डाल दें।
हम्म।
तो अल्लाह ने हमारी बॉडी में डस्टबिन बनाए हैं और उस डस्टबिन का नाम है फैट सेल्स।
अच्छा।
ये जो लोग तोंदे निकाल के फिर रहे हैं ना मेरी तरह, और तो वो समझते हैं कि मैं बड़ा खुशहाल आदमी।
ओह! ओह!
खुशहाली की निशानी ये है कि भाई आप बाद में दाखिल हो, पेट आपका पहले कमरे में दाखिल हो।
हुँ।
तो ये जो जितनी बड़ी हमारी वो फैट्स हैं, फैट सेल हैं, ये असल में डस्टबिन है हमारी बॉडी के, और वो चीज़ें पैक होकर डस्टबिन में पड़ी रहती हैं और वो डस्टबिन बड़ा होता रहता है, जिसको हम कहते हैं कि मैं बड़ा भी ताकतवर हो गया।
ओके।
अच्छा, अब आप जितनी भी अच्छे तरीके से शॉपर में पैक करें तैयबा चीज़ें, कुछ देर के बाद उस डस्टबिन में से बदबू आनी शुरू हो जाएगी, उसमें कीड़े पैदा हो जाएंगे, वो ख़राब हो जाएगा, उसमें बदबू।
बदबू आएगी। हुँ।
तो जो तमाम चीज़ें पैक होकर हमारे फैट सेल्स में पड़ी रहती हैं, उसके अंदर ताफ़ुन पैदा होना शुरू हो जाता है। उस ताफ़ुन के नतीजे में जो लोग मेडिकल टर्म को जानते हैं, एक चीज़ पैदा होती है जिसे कहते हैं फ्री रेडिकल, और वो बॉडी के सेल्स को तबाह करना शुरू करते हैं।
ओके।
जो दूसरी चीज़ पैदा होती है उसे कहते हैं टॉक्सिन्स, जो कि वो भी बॉडी को नुकसान पहुंचाते हैं।
हुँ।
और सबसे ख़तरनाक एक चीज़ पैदा होती है कि कार्सिनोजेंस, ऐसे चीज़ें पैदा होनी जाती हैं जो बॉडी में कैंसर की बुनियाद रखना शुरू करते हैं।
अच्छा। ओह गॉड!
देखिए ना, तो लिहाजा ये, अच्छा आप कहेंगे Ramazan में इतनी लंबी आपने क्या मेडिकल बात की, ये मैंने ये बताने के लिए बात की है कि हमारा जो खाने का पैटर्न है ना, वो बुनियादी तौर पर ये है।
हुँ।
अगर हमें ये पैटर्न समझ में आ जाएगा तो हम देखेंगे कि क्यों अल्लाह ताला ने हमें तरबियत के लिए Ramazan शरीफ का ये खाने का मुख्तलिफ पैटर्न वाला निज़ाम दिया है, ताकि हम इसको अपनी ट्रेनिंग समझें।
हुँ।
जैसे फ़ौज है ना, तो फ़ौज के कुछ अरसे के बाद एक ट्रेनिंग होती है कि भाई अब आप ज़रा थोड़े ढीले हो गए हैं तो थोड़ी सी एक्सरसाइज कीजिए ताकि दोबारा आके फिर अपनी ड्यूटी दे सकें। तो ये Ramazan शरीफ खाने के पैटर्न की एक एक्सरसाइज है, एक बात।
ठीक है। हुँ।
दूसरी बात यह कि सिर्फ यही अहम नहीं है कि हम क्या खाते हैं, ये भी अहम है कि हम कब खाते हैं।
हुँ, हुँ। कब खाते हैं?
हमारे पूरी बॉडी का क्लिनजिंग सिस्टम इस तरीके से काम करता है कि हमारे मैदे को ढाई घंटे के अंदर अंदर खाली हो जाना चाहिए।
ओके।
अब समझिए मेरी बात, हमने जो कुछ खाया ना, तो नॉर्मल हालत में ढाई घंटे में मैदा खाली हो जाना चाहिए।
ठीक है।
जिस वक्त हमारा मैदा भरा होता है ना, तो हमारा दिमाग अपनी ऑप्टिमम लेवल पे काम नहीं कर रहा होता और हमारे मसल्स भी ऑप्टिमम लेवल पर काम नहीं कर रहे होते, इसलिए कि हमारे जिस्म में महदूद खून है।
ओके।
जब हमारे मैदे में खुराक गई होगी और अंतड़ियों में, तो खून वहां से शिफ्ट होकर हमारी अंतड़ियों और मैदे के गिर्द चला जाएगा। तो दिमाग के पास, अब आप ये जो रिकॉर्डिंग करती हैं, आपने देखा होगा कि सबसे मुश्किल सेशन होता है खाने के बाद का।
हाँ जी, बिल्कुल।
लंच के बाद आपको ऐसी ऊँघ आती है। और हम जब ये वर्कशॉप्स वगैरह कराते हैं ना, तो वो जो हमारा फैसिलिटेटर जिसको लंच के बाद का सेशन दिया जाता है, वो बेचारा सबसे मुसीबत में होता है कि लोग जो हैं वो डोज कर रहे होते हैं और ऊँघ रहे होते हैं। तो इसलिए कि उस वक्त लिहाजा खुराक के खाने की टाइमिंग के सिलसिले में ये याद रखने की बात यह है, खुराक ऐसी होनी चाहिए जो ढाई घंटे में मैदे से फारिग होकर आगे चली जाए।
ऐसा ही होता है। हुँ।
लिहाजा अगर आप ऐसी खुराक खाएंगे जो बहुत मुरगन होगी, ऐसी खुराक खाएंगे जो नेचुरल फूड से दूर होगी, यानी जितनी कुकड ज़्यादा होगी, जितनी बेक्ड ज़्यादा होगी, जितनी स्टीम ज़्यादा होगी, जितनी ज़्यादा जो है ना वो तली हुई होगी, स्पाइसी होगी, अननेचुरल होगी, उतनी उतनी वो जो खुराक है वो मैदे से देर से निकलेगी।
हम्म। स्पाइसी होगी, हम्म।
और दूसरी बात है जितनी क्वांटिटी में ज़्यादा होगी। आ, मुझे उम्मीद है कि ये बातें बहुत टेक्निकल नहीं हैं और हमारे सुनने वाले से बोर नहीं हो रहे होंगे, मगर ये बात जाननी ज़रूरी है कि जब हम खाना खाते हैं तो हमारा मैदा जो है उसमें खुराक इकट्ठी होनी शुरू हो जाती है और वो आहिस्ता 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 जब वो ऊपर पहुंचती है तो जो मैदे की छत है वहाँ ख़ास किस्म के एक सेल्स हैं जो कि एक मादा पैदा करते हैं जिसे कहते हैं ग्रेलिन।
अच्छा।
जो ही ग्रेलिन पैदा होता है तो हमारे दिमाग को ये पता लग जाता है कि पेट भर गया है
ओके।
और हम रुक जाते हैं, यानी एक तरह का सायरन बज जाता है। जैसे आपका कभी प्रोग्राम के दरमियान में को आपको सिग्नल आता होगा कि वक्फा लेना है तो फिर आप वक्फा ले लेती हैं, तो आपको वक्फा तो नहीं लेना?
हम्म हम्म। नहीं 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 नहीं।
अच्छा, तो इसी तरीके से जब वो मैदा जो है वो भरना शुरू होता है, जब आप इमेजिन कीजिए अगर हम नॉर्मल से ज़्यादा खाना शुरू कर देते हैं तो मैदा यूं बड़ा होना शुरू होता है, बड़ा, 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 बड़ा।
हम्म।
लिहाजा जब अगली दफ़ा हम खाना खाएंगे तो उसको ऊपर तक पहुंचने में बहुत देर लग जाएगी।
अच्छा।
लिहाजा हमारा दिमाग ये समझेगा कि अभी तो पेट भरा ही नहीं, और वो खाता रहेगा, खाता रहेगा, खाता रहेगा, खाता रहेगा।
हम्म हम्म। अच्छा।
और इसकी वजह से आहिस्ता आहिस्ता वो, इसीलिए वो लोग जो बहुत मोटे होते हैं वो उनका फिर कहते हैं पहले दो रोटियां खाता था, अब मैं चार रोटियां खाता हूं, अब मैं छह खाता हूं, अब मैं आठ खाता हूं, वो बढ़ना शुरू हो जाती है। लिहाजा ना सिर्फ ये कि क्या खाना है बल्कि कब खाना है, और कब के बारे में शर्त यह है कि एक खाने और दूसरे खाने के दरमियान कम अज कम छः घंटे का वक्फा होना ज़रूरी है।
Six hours.
अगर हम अभी खाना खाया, आधे घंटे बाद सैंडविच खा लिए, एक घंटे के बाद हमने कुछ और खा लिया, कुछ देर के बाद हमने कुछ और चिप्स खा लिए, फिर हमने एक और चिकन का पीस मंगवा के खा लिया, तो कंटिन्यूअसली हमारे मैदे के अंदर ब्लड जो है उसके गिर्द रहता है और पूरी बॉडी के लिए अवेलेबल नहीं होता।
अच्छा डॉक्टर साहब, यहाँ पे मेरे माइंड में एक सवाल आ रहा है, क्योंकि मैंने ये सुना, लोगों को बात करते भी सुना, कुछ डॉक्टर्स को ही बात करते सुना कि आपको थोड़ा थोड़ा करके खाते रहना चाहिए पूरा दिन, और आपने एक टोटली डिफरेंट बात बताई है।
ये जो बात हम ये थोड़ा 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 वाली कहते हैं ना, ये कुछ बीमारियों के लिए है, ये कुछ ख़ास पैटर्न के लिए है।
ओके। हम्म।
अदरवाइज स्टमक को जितनी जल्दी हम खाली कर दें एक नॉर्मल हेल्दी बंदे के लिए उतना बेहतर है।
ओके।
अच्छा, दूसरी ये बात पानी के बारे में दुरुस्त हो सकती है, क्योंकि हम उस इलाके में रहते हैं जहां पानी यानी गर्मी ज़्यादा होती है और हमें डिहाइड्रेट होने का खतरा होता है।
हम्म। हो जाते हैं।
अच्छा, अब हम इसको बात को Ramazan शरीफ की तरफ लेके आते हैं। तो Ramazan हमें बुनियादी तौर पर यह तरबियत देता है कि कैसे हमने भूखे रहना है।
हम्म।
तो उस सिलसिले में जो आपके सवाल का जवाब था, एक तो सबसे बड़ी गलती खाने में Ramazan में हम ये करते हैं कि जितना खाना हम तीन मील्स में खाते थे, हमारा ये ख्याल है कि दरमियान का सिर्फ खाना ख़त्म हो गया है, बाकी इस दरमियान वाले को हमने सुबह और शाम के ऊपर डिस्ट्रीब्यूट कर देना है।
हम्म।
तो मेरा मशवरा ये होगा कि Ramazan शरीफ के अंदर आप कुछ भी अनयूजुअल ना खाइए।
ठीक है।
Ramazan के अंदर आप वैसे उसी वही क्वालिटी ऑफ फूड खाइए जो कि आप नॉर्मल खाते थे।
हम्म हम्म।
जैसे अगर आपने ये सोचा कि चूंकि अब मैं सारा दिन भूखा रहा हूँ और अफ्तार में अब मैंने खाना है, तो अफ्तार में सबसे पहले आप तीन गिलास पानी के पियेंगे, फिर आप चार समोसे खाएंगे, फिर आप पकौड़े खाएंगे, उसके बाद आप फ्रूट चाट खाएंगे, उसके बाद कुछ और मीठा खाएंगे, उसके बाद फिर आपका पेट एकदम भर जाएगा, सारा ब्लड आपका वहाँ आ जाएगा, बड़ी मुश्किल से आप नमाज पढ़ेंगे, उसके बाद कहेंगे लीजिए जी अब खाने का टाइम हो गया, हम खाना खाएंगे। तो बेसिकली जिस तरबियत मैदे की, जिस तरबियत के लिए ये Ramazan शरीफ का महीना आया था, हमने उस तरबियत को बिल्कुल ज़ाया कर दिया।
हम्म।
मेरी रिकमेंडेशन ये होगी कि सुबह सहरी के वक्त ऐसा खाना खाया जाए जो ढाई घंटे में मैदे से निकल जाए, जैसे दही, जैसे कुछ फ्रूट्स, जैसे फ्रूट्स, जैसे दूध, कुछ खजूरें, क्योंकि खजूरों में फाइबर बहुत आला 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 क्वालिटी का होता है।
ओके। हम्म हम्म। ठीक।
ये सोचना कि चूंकि मैंने सारा दिन भूखा रहना है लिहाजा मुझे मुरगन ग़िज़ाएं ही खानी चाहिए, जितनी कम मुरगन ग़िज़ाएं आप सहरी में खाएंगे उतनी आपकी बॉडी ज़्यादा हेल्दी रहेगी।
हाँ हाँ। हम्म।
अगर आप मुरगन ग़िज़ाएं ज़्यादा खाएंगे तो आप दो बजे तक तो सोते रहेंगे।
हम्म।
तो लिहाजा सहरी में रिकमेंडेड फूड, वैसे तो हर शख्स की अपनी लाइकिंग भी डिफरेंट होती है, लेकिन दही बहुत ज़बरदस्त है। इसके अलावा आप जो फ्रूट जूसेस है वो ले सकते हैं, फ्रेश जूस ले सकते हैं, थोड़ा बहुत कार्बोहाइड्रेट ले सकते हैं, जैसे एक रोटी, जैसे एक चपाती, पराठा एक रस्म बन गई है जिसको लेना, मेरे ज़ाती ख्याल के अंदर तो घी वाली कोई भी चीज़ एक्स्ट्रा लेना ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर आप ओवरवेट नहीं हैं, आपका फैट का कोई प्रॉब्लम नहीं है और आपके टेस्ट का मसला है तो वो आप ले सकते हैं।
हम्म। हम्म। ओके। हम्म।
हत्तुल इम्कान कोशिश कीजिए कि स्वीट चीज़ें आप ना लें सहरी के, स्वीट बिल्कुल ना लें।
मीठा ना खाएं। हम्म।
इनफैक्ट अब हमारे मुल्क में तो अब ये चीनी के बहरान की भी बड़ी बातें हो रही हैं। अब ये बात मैं बड़े वसूख से कहता हूँ कि अगर हम पूरे मुल्क में चीनी बनाना बंद भी कर देना तो ये सेहत के हवाले से बहुत फ़ायदा होगा।
हम्म। हम्म।
खैर ये एक ज़िमनी बात है। इसी तरह अफ्तारी के वक्त के लिए मेरा ये मशवरा होगा कि अफ्तारी को आप दो खाने ना समझें, अफ्तारी को आप ऐसा ही समझें जैसे आपने डिनर करना है।
हम्म। हम्म।
जैसे आप डिनर में जाते हैं, नॉर्मल दिनों में डिनर में जाते हैं, तो आप जाके क्या करते हैं, मे बी आप थोड़ा सा पहले स्टार्ट में कुछ जूस पी लेते हैं और उसके बाद जो खाना पका होता है वो खाते हैं, रोटी से सालन खाते हैं, चावल खाते हैं।
वो खाते हैं। हम्म।
अफ्तारी को बिल्कुल डिनर के तौर पे लीजिए।
हम्म।
और जिस वक्त रोज़ा अफ्तार हो रहा है, इसलिए आप देखिए सऊदी अरब वगैरह के अंदर तो बीस से चालीस मिनट तक का वक्फा होता है नमाज के दौरान। तो आप जो ही अजान हुई तो आप जैसे मसनून है खजूर के साथ रोज़ा अफ्तार कीजिए, थोड़ा सा पानी ले लीजिए और उसके बाद जैसे खाना खाते हैं नॉर्मल खाना खाइए।
हम्म।
और जब आप नॉर्मल खाना खाएंगे उसके बाद नमाज पढ़ेंगे तो तरावी के वक्त तक आपका ये सिस्टम पूरा रेगुलराइज रेगुलराइज हो जाएगा।
ठीक है।
ख़ास तौर पर इसमें मेहरबानी करके मीठी चीज़ों से बिल्कुल गुरेज़ कीजिए।
हम्म हम्म।
और ये तो एक तरह से ना जैसे फ़र्ज़ बन गया, जैसे नमाज में ना, यानी जैसे नमाज के फ़र्ज़ होते हैं तो हमें लगता है कि शायद पकौड़े खाना और समोसे खाना शायद ये फ़र्ज़ या वाजिब है कि इसको खाना ही खाना है।
वाजिब है, इसके बगैर इसके बगैर अफ्तारी नहीं होगी।
इसको रिप्लेस कीजिए फलों के साथ, और फलों को भी जिस तरह डेजर्ट खाते हैं ना, यानी खुराक का पहला हिस्सा मत बनाइए, पहले जो नॉर्मल आपका मेन खाना है वो खाइए, उसके बाद कुछ फल भी खा लीजिए।
हम्म हम्म। हम्म।
तो खाने के पैटर्न को हमें इस तरीके से डिस्टर्ब करना चाहिए।
ठीक है, खाने के पैटर्न को आपने बताया कि किस तरीके से हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है, कब क्या खाना है, सहरी में क्या खाना है, इफ्तारी में क्या खाना है। इसी हवाले से मज़ीद भी सवालात करेंगे डॉक्टर साहब से, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा।